नमस्कार दोस्तों, let's crack Rajasthan exams on Unacademy online platform पर आपका स्वागत है। Crack RPSC with India's largest learning platform. दोस्तों, unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर यहाँ से आप अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं, वो भी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से। वन वर्ड की क्लास है जनरल इंग्लिश कोर्स में। मैं Mahesh Kumar Kajla, B M tech and मेरा टीचिंग एक्सपीरियंस आठ साल का है, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन का। यहाँ पर प्रैक्टिकल और ट्रिकी इंग्लिश के बारे में बात करेंगे। One who tends to take a hopeful view of life, magnet, creator, pacifist और ऑप्टिमिस्ट। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? आंसर बताएं आप। One who tends to take a hopeful view of life, तो इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? मैग्नेट, क्रिएटर, पैसिफिस्ट और ऑप्टिमिस्ट। तो आप क्या करते हैं? ऑप्टिमिस्ट। अब ऑप्टिमिस्ट को क्या बोलेंगे दोस्तों? आप आशावादी कर सकते हैं आप। क्रिएटर का मतलब आप क्या कर सकते हैं दोस्तों? रचनाकार कर सकते हैं, ठीक है ना। मैग्नेट का मतलब शाही या आप रॉयल कर सकते हैं, और पैसिफिस्ट का मतलब आप शांति प्रिय कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, belonging to all parts of the world, common, universal, worldly और इंटरनेशनल। तो इसमें आंसर क्या आएगा? Belonging to all parts of the world, यानी संसार के सारे पार्ट से बिलोंग करने वाली चीज़ को आप दोस्तों बोलते हैं यूनिवर्सल। यूनिवर्सल सार्वजनिक, सॉरी, आप क्या कर सकते हैं जो पूरे ब्रह्मांड के अंदर हो। कॉमन का मतलब जानते हैं दोस्तों सामान्य। वर्ल्डली का मतलब आप हिंदी में अगर आप इसको लिखें तो सांसारिक कर लें। इंटरनेशनल का मतलब आप अंतर्राष्ट्रीय कर सकते हैं दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर, to be known for bad acts, famous, notorious, criminal और टेररिस्ट। तो इसमें आंसर क्या आएगा? इजी क्वेश्चन है दोस्तों बिल्कुल।
हाँ, to be known for bad acts, यानी जो, अ, बुरे कामों के लिए जाना जाए उसको क्या बोलेंगे? नोटोरियस बोलेंगे। फेमस का मतलब प्रसिद्ध होता है, क्रिमिनल अपराधी, टेररिस्ट का मतलब आप आतंकवादी कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर नोटोरियस करेंगे आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, word of similar meaning, homonyms, pseudonyms, antonyms और सिनोनिम्स। तो इसमें आंसर क्या आएगा? Word of, words of similar meaning, homonyms, pseudonyms, antonyms और सिनोनिम्स। तो इसका मीनिंग क्या होगा दोस्तों? जो समानार्थी शब्द होते हैं उनको आप सिनोनिम्स बोलते हैं। अब दूसरी चीज ये देखो, एंटोनिम्स विपरीतार्थी शब्द होते हैं और सूडोनिम्स का मतलब होता है छद्म नाम, यानी जो फेक नेम होते हैं उनको सूडोनिम बोलते हैं। अब होमोनिम, होमो का मतलब देखो यहाँ एन वाई एम अगर आप करें तो इसका मतलब या तो आप दोस्तों नेम करें या फिर आप क्या करें, इसका मीनिंग करें, ठीक है ना। और होमो का मतलब क्या होता है? होमो का मतलब आप सेम करें, ठीक है ना। एंटो का मतलब, ए, क्या होगा? एंटो का मतलब आप अपोजिट करें, ठीक है। और सूडो का मतलब क्या होगा? सूडो का मतलब आप फॉल्स करें या फेक करें। एस वाई एन सिन का मतलब आप क्या कर सकते हैं? सेम करें, ठीक है ना। हिट्रो का मतलब क्या कर सकते हैं आप? डिफरेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो होमोनिम ऐसे नाम होते हैं जो कभी स्पेलिंग में समान होते हैं और कभी क्या होते हैं <clears throat> आपके, अ, राइटिंग में समान होते हैं, उनको होमोनिम बोलते हैं, लेकिन मीनिंग अलग होते हैं। एंटोनिम विरो, अ, अगेंस्ट वाले नेम होते हैं उनको बोलते हैं, जिनको आप विलोम शब्द भी बोल सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। लेकिन इसमें जो जरूरी नहीं स्पेलिंग या वर्ड समान हो, लेकिन मीनिंग समान होता है, ये ध्यान रखें आप। तो सिमिलर इन मीनिंग दे रखा है, इसलिए आंसर सिनोनिम करेंगे। Instrument to measure atmospheric pressure, metronome, compass, pedometer, barometer.
Instrument to measure atmospheric pressure. अब ये देखो दोस्तों, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपको कीवर्ड पकड़ना है, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने वाले इंस्ट्रूमेंट को आप बैरोमीटर बोलते हैं, क्योंकि बार का मतलब क्या होता है दोस्तों, यहाँ बार का मतलब प्रेशर होता है, मीटर का मतलब मेजरमेंट करना, ठीक है ना। और कंपास ये करें तो आप ये कौन सा यंत्र होता है, ये होता है डायरेक्शन मेजर करने वाला, या आप इसको दिशा सूचक यंत्र बोल दें। पेडोमीटर क्या होता है दोस्तों, पेडोमीटर को क्या बोलते हैं आप, यानी जो चाल या गति नापता है उसको बोलते हैं। और मेट्रोनिम का मतलब जो ताल मापी होता है, जो यानी लय ताल मापता है उसको बोल देते हैं, जैसे वाइब्रेशन से आते हैं इसके अंदर, ठीक है ना, इसको बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। A speech delivered without previous preparation, soliloquy, extempore, rhetoric expression. तो इसमें आंसर क्या होगा? A speech delivered without previous preparation, यानी एक ऐसा कोई भाषण जो पहले बिना तैयारी के ही दिया जाए उसको आप क्या बोलेंगे, एक्सटेम्पोर। एक्सटेम्पोर बोलें या फिर इसका सिनोनिम करें तो आप इम्प्रोम्प्टू कर सकते हैं, इम्प्रोम्प्टू भी कर सकते हैं, बिना तैयारी का भाषण। एक्सप्रेशन आप जानते हैं। रियोट्रिक का मतलब आप वाक पटुता कर सकते हैं।
सोलिलोक्यू का मतलब आप एकालाप कर सकते हैं, एकल भाषण कर सकते हैं। सोली का मतलब मोनो या वन होता है, लोक्यू का मतलब होता है टू स्पीक होता है। ये रूट वर्ड से भी आप कर सकते हैं इसको। One who pretends to be what he is not, crocodile, flatterer, hypocrite और काउंटरफेटर। हाँ, one who pretends to be what he is not, यानी एक ऐसा बंदा जो किसी जो है वो नहीं दिखाता है, उस चीज का बहाना करता है, दूसरे होने का बहाना करता है, उसको हिपोक्रीट बोलते हैं। दोस्तों इसका मतलब क्रोकोडाइल तो होता है आप घड़ियाल कर दें, और हिपोक्रीट का मतलब आप क्या कर दें, पाखंडी कर दें, और फ्लेटरर का मतलब आप चापलूस कर सकते हैं, काउंटरफेटर का मतलब आप नकली कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। Study of heavenly bodies, astrology, astronomy, star gazing और एस्ट्रोफिजिक्स। तो इसमें आंसर क्या आएगा? हाँ, स्टडी ऑफ हेवनली बॉडीज, तो हेवनली बॉडीज की स्टडी को क्या बोलेंगे दोस्तों? आप इसको बोल सकते हैं एस्ट्रोनॉमी। ठीक है, अब ये देखो एस्ट्रोलॉजी क्या होता है। यहां पर ये देखो दोस्तों, एस्ट्रो जो भी रूट आया है, इस एस्ट्रो का मतलब होता है स्टार, और लॉजिक अलग अलग वर्ड देख लेते हैं। लॉजिक का मतलब होता है टू स्टडी, ठीक है ना। तो स्टार की स्टडी करना, इसको आप हिंदी में बोलें तो ज्योतिष विज्ञान बोलते हैं, ठीक है ना। स्टार गेजिंग का मतलब तारे निहारना या आप खगोल विद्या कर दें, ठीक है ना। एस्ट्रोनॉमी का मतलब आप खगोल विज्ञान कर दें।
एस्ट्रोफिजिक्स का मतलब क्या कर सकते हैं आप? खगोल भौतिकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। An official call to appear in a court of law, summon, notice, memorandum और petition. An official call to appear in a court of law, summon, notice, memorandum और पेटिशन। तो इसमें आप करें समन। हाँ, समन कैसे होगा कि कोर्ट का जो बुलावा पत्र होता है उसको आप समन बोलते हैं। इस वर्ड से रिलेटेड दोस्तों क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। समन वर्ब की फॉर्म में होता है और समन्स एस लग गया तो ये नाउन है और ये सिंगुलर है। अगर इसका प्लूरल करें तो आप क्या करें, समंजिज करें। ये नाउन है और ये प्लूरल है, ये भी ध्यान रखें। पेटिशन याचिका को आप बोल सकते हैं। नोटिस जानते हैं आप, मेमोरेंडम का मतलब आप ज्ञापन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। To cut apart a person's body, amputate, mutilate, ambush और मिटिगेट। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? <clears throat> हाँ, to cut apart a पर, कट ए पार्ट, अपार्ट नहीं, cut a part of a, of लगाएं, ऑफ ए पर्सन्स बॉडी, तो इसको बोलते हैं दोस्तों म्यूटिलेट।
देखो अब एम्प्यूटेट और म्यूटिलेट इनमें फर्क क्या होता है। एम्प्यूटेट जैसे कोई ऑपरेशन किसी के घाव या सड़ने से बचाने के लिए डॉक्टर के द्वारा जो अंग विच्छेद किया जाता है उसको एम्प्यूटेट बोलते हैं। म्यूटिलेट जैसे आप आदमी के कोई ज़रूरी पार्ट शरीर का जानबूझकर काटते हैं म्यूटिलेट। एम्बुश का मतलब होता है किसी जगह छुप कर बैठ के और घात लगाना, पीछे से अटैक करना, उसको बोलते हैं। मिटिगेट का मतलब होता है बहुत कम। क्लियर है दोस्तों? तो इसका मतलब तो आप क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। इसका मतलब आप अंग विच्छेद कर दें, ठीक है ना। एम्बुश का मतलब घात लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर, murder of a brother, patricide, fratricide, homicide और पेरिसाइड। तो इसमें आंसर क्या होगा दोस्तों? इजी क्वेश्चन है बिल्कुल। मर्डर ऑफ ए ब्रदर, तो मर्डर ऑफ ए ब्रदर देखो दोस्तों इसमें रूट आया है साइड। साइड जहां भी रूट आए इसका मीनिंग या तो आप करें टू किल या करें मर्डर, ठीक है ना। तो और पेट्री आए, पेट्री रूट किससे बना है? पेट्री से, जिसका मतलब होता है फादर। और फ्रेटरी रूट आए तो इसका मीनिंग क्या होगा, यहां पर आप ब्रदर करें। और होमी आए तो आप ह्यूमन से रिलेटेड कर दें। पेरी आए तो इसमें आप क्या कर दें, क्लोज रिलेटिव कर दें। <clears throat> तो ये तो पिता की हत्या, पितृ हत्या जिसको बोल देते हैं, आंसर भाई की हत्या हो जाएगा। होमिसाइड आप जनसंहार कर दें। पेरिसाइड का मतलब सगे संबंधी की हत्या। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, one who is filled with excessive and mistaken enthusiasm about his religion, fatalist, lunatic, fanatic और स्टोइक।
One who is filled with excessive enthusiasm, mistaken enthusiasm about his religion, तो इसको फैनेटिक या आप क्या बोल देते हैं, कट्टर। फेटलिस्ट क्या होता है दोस्तों, भाग्यवादी। लुनेटिक का मतलब आप कर सकते हैं पागल। जो भी दोस्त लाइव हैं प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर जरूर करें। स्टोइक कर दें आप, या फिर आप क्या कर दें, इनडिफरेंट कर दें या उदासीन कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, A list of items to be transacted at a meeting, menu, agenda, minutes और records. A list, uh, list of items to be transacted at a meeting, menu, agenda, minutes और रिकॉर्ड्स। तो इसमें आप क्या कर दें, एजेंडा कर दें। एजेंडा का मतलब जो मीटिंग के अंदर डिस्कशन किया जाना है तो उसको कार्य सूची आप बोल देते हैं, ठीक है ना। रिकॉर्ड्स आप जानते ही हैं। मिनट्स मतलब आप क्या कर सकते हैं, कार्यव्रत कर सकते हैं। और मेन्यू का मतलब होटल के अंदर कोई सामान की लिस्ट होती है उसको बोलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, An involuntary action under a stimulus is described as a complex reflex reflection response.
An involuntary action under a stimulus is described as, तो इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? कॉम्प्लेक्स, रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्शन और रिस्पॉन्स। तो इसमें आप आंसर कर दें रिफ्लेक्स। कॉम्प्लेक्स का मतलब आप जटिल कर सकते हैं दोस्तों, रिफ्लेक्शन का मतलब प्रतिबिंबित होना, रिस्पॉन्स का मतलब किसी चीज का जवाब मिलना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। A continuous process of change is known as transformation, metamorphosis, flux और डायनेमिज्म। जो भी दोस्त लाइव हैं दोस्तों एक बार आप लाइक और शेयर भी कर दें। A continuous process of change is known as transformation करें आप, इसमें मेटामॉर्फोसिस कर दें। मेटामॉर्फोसिस का मतलब दोस्तों आप कायापलट कर सकते हैं या पासा पलट कर दें। डायनेमिज्म का मतलब आप क्या कर सकते हैं, गतिशीलता। फ्लक्स का मतलब आप प्रवाह कर सकते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब किसी चीज़ में कंप्लीट चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दोस्तों, आप मेरा official Telegram channel Mahesh Kajla RPSC underscore Unacademy के नाम से कर सकते हैं। और चार बजे मेरी यूट्यूब पर क्लास रहती है let's crack Rajasthan exam पे, और साढ़े सात बजे unacademy लर्निंग ऐप पर क्लास रहती है स्पेशल क्लासेस। बग्स बाउंटी के अंदर वीडियो में जो भी अनुचित टाइप का कंटेंट मिले उसके लिए पर्टिकुलर पॉइंट के लिए आप क्लेम कर सकते हैं। और साढ़े सात बजे आपको unacademy लर्निंग ऐप पर क्लास मिलेगी। और दोस्तों unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करने के बाद किसी भी क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं काजला अनलॉक कोड से। unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करके यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर ओटीपी डाल के मैनेज गोल्स में स्टेट पीएससी में rpsc सेलेक्ट कर लें। rpsc सेलेक्ट करने के बाद फ्री लाइव क्लासेस सेलेक्ट करके किसी भी क्लास को आप अनलॉक कर सकते हैं काजला अनलॉक कोड से। और विजेता ras के लिए स्कॉलरशिप फ्री टेस्ट सीरीज है दोस्तों, हर संडे को दस बजे रहेगी हिंदी इंग्लिश मीडियम में। डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, दो सौ नंबर के तीन घंटे का पेपर है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी। फर्स्ट रैंक आने पर पचहत्तर परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी, सेकंड टू फाइव में fifty percent, rank six to hundred में ट्वेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी।
रीट लेवल फर्स्ट के लिए फ्री प्रैक्टिस टेस्ट दे सकते हैं हर मंडे को, और रीट लेवल टू के लिए सोशल स्टडीज़ का बैच है, फ्री प्रैक्टिस टेस्ट आप ट्यूसडे और वेंसडे को दे सकते हैं। रीट लेवल टू के लिए साइंस के फ्री प्रैक्टिस टेस्ट आप थर्सडे और फ्राइडे को दे सकते हैं। योद्धा batch course Rajasthan police constable के लिए फ्री प्रैक्टिस टेस्ट आप हर सैटरडे को दे सकते हैं। प्लस के क्या क्या फीचर्स है दोस्तों, एक तो आप अपने घर पर रहकर आराम से पढ़ाई कर सकते हैं, लिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं जितने भी कोर्स है उनका। टॉप एजुकेटर्स पूरी इंडिया के आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, एग्जॉस्टिव कवरेज ऑफ सिलेबस कर सकते हैं, कंप्लीट एग्जाम की preparation, regular doubt clearing session, live test series, study material PDF format में, आंसर राइटिंग सेशन, मेंटरशिप और गाइडेंस भी आप ले सकते हैं। संकल्प कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर पेपर टू के लिए बैच कोर्स है, तो वो सात तारीख से स्टार्ट है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। कुशल बैच है राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के लिए, क्रेश कोर्स आठ तारीख से स्टार्ट है, एक महीने का कोर्स रहेगा हिंदी मीडियम में, तो ये भी एक्सेस कर सकते हैं। विजय बैच है दोस्तों, आर एस प्री के लिए है, फरवरी दो हज़ार मतलब फरवरी ग्यारह से स्टार्ट है। और विजय आर एस प्री के लिए जो बैच है फरवरी सोलह से नया बैच स्टार्ट है, तो ये बैच भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और <clears throat> RPSC first grade exam crack कर सकते हैं टीचर एग्जाम के लिए रिकॉर्डेड और लाइव क्लासेस के द्वारा, तो चार सौ बाईस पर पर मंथ के अंदर आप ये एक्सेस कर सकते हैं। और RPSC second grade teacher exam crack कर सकते हैं रिकॉर्डेड और लाइव क्लासेस के द्वारा, तो तीन सौ अड़तीस रुपये पर मंथ के अंदर ये एक्सेस कर सकते हैं। फर्स्ट ग्रेड फर्स्ट पेपर के लिए प्लस टेस्ट सीरीज़ आप बारह तारीख और छब्बीस तारीख को ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रेड सेकंड के लिए पेपर फर्स्ट की प्लस टेस्ट सीरीज़ आप पाँच फरवरी और उन्नीस फरवरी को एक्सेस कर सकते हैं। योद्धा बैच को राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए उसकी प्लस टेस्ट सीरीज हर संडे को मिलेगी छः बजे। जब भी दोस्तों आप rpsc सब्सक्रिप्शन खरीदें तो इसके अंदर आपको आरएस प्री और मेंस का सिलेबस मिलेगा, सेकंड ग्रेड पेपर फर्स्ट और एसएसटी टीचर एग्जाम के लिए सिलेबस मिलेगा, first grade paper first teacher exam के लिए राजस्थान पुलिस कांस्टेबल वीडियो प्री और मेंस और राजस्थान पुलिस सॉरी एसआई पटवार रीट सब भर्तियों के लिए कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है या फिर हाई कोर्ट एलडीसी है, सबका सिलेबस मात्र rpsc सब्सक्रिप्शन से मिल जाएगा। जब भी दोस्तों आप रेफरल कोड काजला यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कॉइन रिडीम करा सकते हैं। For example RPSC current prices दे रखी है, हर प्राइस में आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कॉइन रिडीम करा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन है, ये चौरासी सौ रुपये का होगा। इसमें रेफरल कोड काजला यूज़ करते हैं पिचहत्तर सौ साठ का, जिसमें सात सौ छप्पन के कॉइन पड़े तो रिडीम करा के और भी सस्ता कर सकते हैं। एक सब्सक्रिप्शन लेकर आप rpsc फर्स्ट ग्रेड भर्ती को अनलॉक कर सकते हैं। इसके अंदर भी दोस्तों आप रेफरल कोड काजला यूज़ करेंगे तो आपको हर एक में टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, जो कि यहाँ दे रखा है। अमाउंट पैंतालीस सौ रुपये है, ये चार चार हज़ार पचास हो जाएगी। बारह महीने का छप्पन सौ पच्चीस है, ये पाँच हज़ार तिरसठ हो जाएगी। और दोस्तों एक सब्सक्रिप्शन से ही आप सेकंड ग्रेड के लिए अनलॉक कर सकते हैं, तो इसमें आप ऑफर के बाद में इतनी मिलेगी और काजला अनलॉक कोड से आप टेन परसेंट डिस्काउंट पा सकते हैं। छत्तीस सौ रुपये का सिलेबस बत्तीस सौ चालीस में, बारह महीने में पैंतालीस सौ रुपये का चार हज़ार पचास में मिल जाएगा।
और कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी आप यहाँ से खरीद सकते हैं। The use of many words where only a few are necessary, circumlocution, circumspection, circumscription और सर्कमवेंशन। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? The use of many words where only a few words are necessary, तो उसको बोलते हैं सर्कमलोक्यूशन। अब ये देखो दोस्तों, यहाँ जो सरकम रूट दिया हुआ है, सरकम का मतलब होता है राउंड, अराउंड, ठीक है ना। और लोक्यू, लोक्यू यहाँ एल ओ क्यू यू आए या L L O C U आए, इन दोनों का मतलब ही होता है टू स्पीक। तो घुमा फिरा के बात करना, राउंड अबाउट मैनर में बात करना। सरकम का मतलब आता है, स्पेक्ट का मतलब क्या होता है? स्पेक्ट का मतलब होता है दोस्तों टू लुक। तो ये क्या हो जाएगा, चारों तरफ देखना। तो इसका मीनिंग आप क्या कर सकते हैं, विजिलेंट कर सकते हैं, या वॉचफुल कर सकते हैं, या आप चौकन्ना कर लें, ठीक है। सरकमवेंशन का मतलब गो अराउंड, किसी चीज के मतलब चारों तरफ घूमना। सरकमस्क्रिप्शन, स्क्रिप्ट का मतलब होता है टू राइट, ठीक है ना, तो बाउंड्री लाइन तय करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाँ इसका मतलब आप चाल कर सकते हैं। सर्कुलर बिल्डिंग और hall with a dome, edifice, palace, rotunda और स्पायर। तो इसमें आंसर क्या आएगा?
Circular building और hall with a dome, edifice, palace, rotunda और स्पायर। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? रोटुंडा। एडिफिस का मतलब होता है दोस्तों भव्य, कोई भवन होता है। पैलेस का मतलब आप महल कर सकते हैं। स्पायर का मतलब जैसे ये आपकी क्या है, मस्जिद है, इस मस्जिद के ऊपर जो किला लगा रहता है उसको बोलते हैं। रोटुंडा का मतलब आप गुंबद भी कर सकते हैं। ये मान लो कि जैसे ये कोई मंदिर है, शिव मंदिर है, इसके ऊपर ऐसा बना रहता है ना, तो उसको रोटुंडा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, One who is a citizen not of a country but of the world, bohemian, cosmopolitan, philanthropist, internationalist. One who is a citizen not of a country but of the world, तो इसको बोलते हैं दोस्तों कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मो किससे बना है दोस्तों? कॉस्मोस, ये कॉस्मोस से बना है। कॉस्मोस का मतलब होता है यूनिवर्स, यूनिवर्स ब्रह्मांड जिसको बोलते हैं। पोली का मतलब क्या हो जाएगा? सिटी। और टी एन का मतलब आप डूअर कर सकते हैं, एक ऐसा बंदा जो पूरे शहर को ही अपना घर समझता है। बोहेमियन आप है क्या कर सकते हैं, जो समाज के अकॉर्डिंग नहीं चलता, यानी रूढ़िवादी टाइप का। फाइल का मतलब क्या होगा दोस्तों? लव हो जाएगा। और एंथ्रोप आया है, एंथ्रोप का मतलब होता है मैनकाइंड। और आईएसटी का मतलब क्या होगा? डूअर। तो एक ऐसा बंदा जो मानव जाति से प्रेम करता है, तो इसको आप हिंदी में बोलेंगे मानव प्रेमी। ठीक है, इंटरनेशनलिस्ट का मतलब अंतर्राष्ट्रीयवादी कर सकते हैं। An order requiring a person to attend a court, courtship, agreement, subpoena और कमांड। तो इसमें आंसर क्या होगा? An order requiring a person to attend a court, तो इसको सबपोइना बोलते हैं। कोर्टशिप का मतलब क्या होता है दोस्तों? कोर्टशिप का मतलब आप कर सकते हैं शादी से पहले रोमांस की बातें करना। एग्रीमेंट का मतलब होता है सहमति। कमांड का मतलब आदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, An imaginary name assumed by an author for disguise. तो फैक्सिमाइल का मतलब क्या होगा दोस्तों? फैक्सिमाइल आप फोटोकॉपी भी कर सकते हैं, सरनेम भी जानते हैं। एलियाज का मतलब जो उर्फ वाला नाम होता है उसको बोल देते हैं सुडोनिम, आंसर हो जाएगा। सुडोनिम का मतलब आप कर सकते हैं हिंदी में छद्म नाम। An extreme fear of being in a small confined place, hydrophobia, paraphernalia, claustrophobia, progeria. An extreme fear of being in a small confined place, तो इसको क्लास्ट्रोफोबिया बोलते हैं। क्लास्ट्रोफोबिया का मतलब क्या होता है दोस्तों? क्लास्ट्रोफोबिया का मतलब बंद जगह का डर, बंद जगह का डर। और प्रोजेरिया का मतलब होता है काल पूर्व जरा। और पैराफर्निया का मतलब आप क्या कर सकते हैं? सामग्री। हाइड्रोफोबिया का मतलब क्या कर सकते हैं? पानी से डर। हाइड्रो का मतलब क्या होगा दोस्तों? वाटर कर सकते हैं। और फोबिया का मतलब क्या कर सकते हैं? फियर कर सकते हैं। फोबिया फियर है। क्लास्ट्रो का मतलब होता है क्लोज स्पेस। प्रो का मतलब इन फेवर ऑफ, और जेरा किससे बना है? जेरियाज, इसका मतलब ओल्ड एज से बना है, ठीक है। हाँ, एक एक वर्ड का मीनिंग समझे दोस्तों। वर्ड पावर बढ़ाने का सबसे अच्छा यही तरीका है। जितने रूट वर्ड दिखें उतने रूट वर्ड करें, और जो आपको वर्ड दिखें वो वर्ड हर एक का मीनिंग देखें आप। An inscription on a tomb, epitaph, crypt और ओबिचुअरी, लेगेसी। तो इसमें आंसर क्या होगा?
An inscription on a tomb, देखो इन प्लस स्क्रिप्ट से बना है, स्क्रिप्ट का मतलब टू राइट, इन का मतलब में और टॉम का मतलब होता है मकबरा। तो मकबरे के अंदर दीवार में खुदाई करके जो चीज लिखी जाती है उसको आप एपिटेफ बोलते हैं। एपी का मतलब क्या होगा दोस्तों, एपी या इपो जहां भी आता है इसका मतलब या तो ऑन करें या अपॉन करें या कई बार अमंग भी कर देते हैं। फिर है टेफ आए तो टेफ का मतलब क्या करेंगे, टेफ का मतलब टॉम्ब करें, मकबरा करें, तो मकबरे पे लिखे हुए लेख को एपिटेफ बोलते हैं। क्रिप्टिक का मतलब आप रहस्यमय गूढ़ कर सकते हैं। ओबिचुअरी का मतलब आप शोक संदेश कर सकते हैं, मारवाड़ी में इसको आप चिरी बोलते हैं। लेगेसी का मतलब आप वसीयत कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Allowance due to a wife from her husband on separation, patrimony, antimony, parsimony और एलिमनी। तो इसमें आंसर क्या आएगा? Allowance due to a wife from her husband on separation, तो पत्नी को अलग होने के बाद पति के द्वारा जो पैसे दिए जाते हैं उसको एलिमनी बोलते हैं। ठीक है, एंटीमनी एक धातु का नाम है। पेट्रीमनी पिताजी के द्वारा जो वसीयत मिलती है उसको आप बपोती भी बोल देते हैं। और पारसीमोनी का मतलब होता है कंजूस, पर्स में मनी होने के बाद भी नहीं देना, ऐसे आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Practice of employing spices in war, esplanade, espionage, spandrel और स्ट्रेंजमेंट है। तो इसमें आंसर क्या होगा?
Practice of employing spies in a war, तो इसमें क्या बोलेंगे? एस्पियोनेज। एस्पियोनेज का मतलब क्या होता है दोस्तों? जासूसी करना। स्ट्रेंजमेंट का मतलब आप क्या कर सकते हैं? संबंध विच्छेद। एस्प्लेनेड्रिल का मतलब आप जैसे रस्सी वाले जो जूते होते हैं उसको बोलते हैं। एस्प्लेनेड का मतलब समुद्री चौक बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a fixed territory in which authority can be exercise, jurisdiction, judiciary, jurisprudence और जुरिस्टिक, तो इसमें आंसर क्या आएगा? A fixed territory in which authority can be exercise, jurisdiction, judiciary, jurisprudence और जुरिस्टिक, तो इसमें आप जुरिस्डिक्शन कर सकते हैं। अधिकार क्षेत्र, जुडिशियरी न्यायिक होता है, जुरिस्प्रूडेंस जो मतलब न्याय में बुद्धिमत्ता रखता है, जुरिस्टिक न्याय से रिलेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, an appearance of objects often stimulating the appearance of water, image, mirage, reflection, refraction. An appearance of objects often stimulating the appearance of water, तो इसको क्या बोल देते हैं आप? मिरेज बोल देते हैं। रिफ्लेक्शन जानते हैं आप, रिफ्लेक्शन प्रतिबिंबित, इमेज का मतलब इमेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the art of making fireworks, chromatics, numismatics, pyrotechnics और कॉस्मेटिक्स, तो इसमें आंसर क्या आएगा?
The art of making fireworks, तो इसको पायरोटेक्निक्स बोलते हैं। क्रोमेटिक्स का मतलब रंग विज्ञान कर सकते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स का मतलब सिक्का विज्ञान कर सकते हैं, कॉस्मेटिक्स का मतलब सौंदर्य विज्ञान कर सकते हैं। आईसीएस, आईसीएस जिस भी वर्ड के अंदर दोस्तों आता है तो इसका मतलब या तो होता है टू स्टडी, या आप कर सकते हैं स्किल, या फिर आप कर सकते हैं साइंस। तो क्रोम का मतलब दोस्तों क्या होगा? क्रोम का मतलब कलर होगा, और पायरो का मतलब क्या होगा? पायरो का मतलब आप फायर कर सकते हैं, ठीक है ना। कॉस्मेटिक्स और न्यूमिस्मेटिक्स आप जानते हैं। अगर न्यूमिस्मेटिस्ट कर दिया, टी कर दिया तो सिक्का संग्राहक हो जाएगा। अगर टी करेंगे इस वर्ड के अंदर तो सिक्का संग्राहक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, give off bubbles of gas, efface, effervesce, efflorescence और इफ्यूज। तो इसमें आंसर क्या होगा? Give off bubbles of gas, तो इसको इफरवेश कर सकते हैं आप, बुदबुदाना। इफेस का मतलब आप किसी चीज़ को जड़ से उखाड़ फेंकना। इफ्लोरेंस का मतलब चमक होता है, इफ्यूज <clears throat> जानते हैं आप, डिफ्यूज और इफ्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a system of governance control by a person of higher intellectual ability, oligarchy, democracy, meritocracy और snobbery. A system of governance control by person of higher intellectual ability, तो इसको आप मेरिटोक्रेसी कर सकते हैं। ओलिगार्की का मतलब क्या होता है दोस्तों? आप अल्पतंत्र कर दें, ठीक है ना। और डेमोक्रेसी का मतलब आप कर सकते हैं जनतंत्र। स्नोबरी का मतलब यानी स्नोब का मतलब एक ऐसा बंदा जो अपने आप को सोशल क्लास में ऊपर समझता है, दूसरे लोगों का नीचा समझता है, उसको बोलते हैं। Sudden and violent change, cataclysm, catalysis, catacombs और कैटेकिज्म। तो इसमें आंसर क्या आएगा? सडन एंड वायलेंट चेंज, तो इसको बोलते हैं कैटाक्लिज्म। कैटालाइसिस का मतलब उत्प्रेरक होता है जो किसी अभिक्रिया की तीव्रता को बढ़ाता है। कैटाकॉम्स का मतलब आप तहखाना कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a small waterfall और group of waterfalls flowing down a rocky hill side is called hurricane, stream, volcano, cascade. A small waterfall or group of waterfalls flowing down a rocky hill side is called, तो इसको आप क्या बोलते हैं? कैस्केड। कैस्केड का मतलब क्या कर सकते हैं दोस्तों आप? झरना। स्ट्रीम का मतलब आप क्या कर सकते हैं? धारा। और हुरिकेन का मतलब देख, हुरिकेन, टोर्नेडो, ये सुनामी, ये भयंकर जो तूफान होते हैं उनका नाम है। और इसको आप क्या कर सकते हैं? ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, one who eats human flesh, non vegetarian, vegetarian, cannibal और मैन ईटर। एक ऐसा बंदा जो आदमी का मांस खाता है उसको क्या बोलते हैं?
A man who eats human flesh, तो उसको आदमी के मांस खाने वाले बंदे को बोलते हैं केनिबल। केनिबल कर दें आप या नरभक्षी कर दें दोस्तों, या सार्कोफागस कर दें। नॉन वेजिटेरियन का मतलब जो वेज नहीं खाता, मांसाहारी होता है। वेजिटेरियन का मतलब शाकाहारी होता है, मैन ईटर आदमी खाने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, instrument which records earth tremor, monograph, geographer, seismograph और barometer. Instrument which records earth tremor, तो इसमें बोलते, इसको बोलते हैं सिस्मोग्राफ, भूकंप मापी। और मोनोग्राफ है किसको बोलते हैं दोस्तों? मोनो का मतलब सिंगल वन और ग्राफ का मतलब रिकॉर्डिंग। और जियोग्राफर किसको बोलते हैं? जो भूगोल वेता होता है। बैरोमीटर का मतलब वायुदाब मापी कर सकते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने वाला इंस्ट्रूमेंट होता है। The practice of a woman having more than one husband at the same time, polygamy, polyphony और polyandry, polygyny. The practice of a woman having more than one husband at the same time, एक ऐसी महिला जो एक टाइम पर एक ही एक से ज़्यादा पति रखती है तो वो पोलीएंड्री होती है, बहुपति प्रथा। पोली जहाँ भी आएगा दोस्तों तो पोली का मतलब क्या होगा? मैनी होगा। मैं सारे रूट बता देता हूँ आपको। और गेमी आएगा वहाँ, गेमी का मतलब होगा मैरिज, ठीक है। और एंडर आएगा तो एंडर का मतलब होगा मेल। और गायन आएगा तो इसका मतलब होगा फीमेल। फोन का मतलब क्या होगा? साउंड, ठीक है ना। तो पॉलीगेमी का मतलब बहु विवाह प्रथा, पॉलीफोनी का मतलब जिसमें बहुत सारी साउंड हो, पॉलीगाइनी का मतलब आप क्या कर सकते हैं, बहु जिस बहुपति प्रथा आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, specialises in a nose disease, otologist, rhinologist, endocrinologist और जेरेंटोलॉजिस्ट। तो इसमें आंसर क्या होगा? Otologist specialise in nose disease यानी नाक रोग विशेषज्ञ होता है, उसको क्या बोलेंगे दोस्तों? राइनोलॉजिस्ट। राइनो से याद रख सकते हैं राइनोसोर्स, तो राइनोसोर्स के नाक पे सींग होता है, तो नाक पे लॉजी मतलब स्टडी, आईएसटी मतलब डूअर, तो एक ऐसा बंदा जो नाक के बारे में स्टडी करता है। ओटोलॉजिस्ट होता है कान, ओटो का मतलब कान, तो ये कान रोग विशेषज्ञ होता है, विशेषज्ञ, ये नाक रोग विशेषज्ञ। और एंडोक्रिनोलॉजिस्ट होता है जो अंतःस्रावी ग्रंथियों की स्टडी करने वाला, यानी जो ये आपके होते हैं ना थायराइड ग्रंथि का जो स्पेशली डॉक्टर होता है। और जेरेंटोलॉजिस्ट का मतलब होता है वृद्धावस्था, वृद्धावस्था रोग विशेषज्ञ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, boundary of an area, porch, periphery, balcony, veranda. तो इसमें आंसर क्या होगा? हाँ, बाउंड्री ऑफ एन एरिया, तो इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? पेरीफेरी बोल देंगे, पेरीफेरी बोल दें या आप परिधि बोल दें। पोर्च आप जानते ही हैं, और वरांदा बरामदा को बोलते हैं, और बालकनी आप जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a war of religion, calligraphy, contraband, cavalry और क्रूसेड।
ए वार ऑफ रिलीजन, तो इसको बोलते हैं क्रूसेड। क्रूसेड कर दें या आप धर्म युद्ध कर दें। और कॉन्ट्राबेंड होता है दोस्तों तस्करी का सामान, स्मगल गुड्स भी बोल सकते हैं। कैवलरी का मतलब होता है घुड़ सेना। कैलीग्राफी का मतलब होता है सुंदर, सुंदर लेखनी, ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, government by the nobility, bureaucracy, aristocracy, autocracy, oligarchy. तो इसमें आंसर क्या आएगा? हाँ, तो government by the nobility, bureaucracy, aristocracy, autocracy और ओलिगार्की। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? आंसर क्या लिखेंगे इसमें? नोबल्टी आते ही आप अरिस्टोक्रेसी करें। देखो क्रेसी जहां आया है, क्रेसी जहां भी आया है वहां इसका मीनिंग होगा गवर्नमेंट। आर्की का मतलब आप कर सकते हैं चीफ, तो इसको आप हिंदी में बोलें तो कुलीन तंत्र कर दें। ओलिगार्की का मतलब होता है अल्पतंत्र, यानी गवर्नमेंट। अरिस्टो मतलब होता है बेस्ट या नोबल, अरिस्टो का मतलब बेस्ट कर दें या नोबल कर दें। गवर्नमेंट बाय नोबल्टी या government by best people equal to कुलीन तंत्र हो जाएगा। ब्यूरो, ब्यूरो का मतलब होता है दोस्तों ऑफिस, क्रेसी मतलब गवर्नमेंट है, तो इसको बोलते हैं नौकरशाही, गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स, ठीक है ना। ऑटोक्रेसी का मतलब होता है आप एकल तंत्र कर दें या आप तानाशाही कर दें।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a to store and stock, hail, hide, hoard और होर्ड। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? हाँ, टू स्टोर एंड स्टॉक, तो इसको बोलते हैं दोस्तों खजाना। हेल का मतलब किसी जगह से संबंधित, हाइड का मतलब छुपाना, होर्ड का मतलब संग्रहण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाँ, study of relations of organisms to one another and to their surroundings, biology, ecology, psychology, physiology. तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? Study of relations of organisms to one another and to their surroundings, तो इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? आप बोलेंगे इकोलॉजी, ठीक है ना। इकोलॉजी का मतलब हिंदी में आप कर सकते हैं पारिस्थितिकी, ठीक है ना। बायोलॉजी का मतलब आप जीव विज्ञान कर सकते हैं, साइकोलॉजी का मतलब आप कर सकते हैं मनोविज्ञान, और फिजियोलॉजी का मतलब होता है आप शारीरिक की, शरीर की संरचना विज्ञान कर सकते हैं। नेक्स्ट, और फिजियोग्नोमी आ जाए, ग्नोमी आ जाए तो आप चेहरा विज्ञान कर सकते हैं। A body of person appointed to hear evidence and give their verdict in trials, association, council, bar और जूरी। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों?
A body of persons appointed to hear evidence and give their verdict in trials, तो इसमें आंसर आप करेंगे जूरी। काउंसिल समिति होती है, एसोसिएशन संघ होता है, बार आप जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a person who is dishonestly pretends to be somebody else, imperialist, impersonist, implorer और इम्पोस्टर। तो इसमें आंसर क्या आएगा दोस्तों? A person who dishonestly pretends to be somebody else, तो इसको क्या बोलेंगे दोस्तों? इसको बोलेंगे इम्पोस्टर। इम्पोस्टर या इम्पर्सोनेटर या फिर आप कर सकते हैं बैरूपिया, ठीक है ना। इंपीरियलिस्ट का मतलब आप कर सकते हैं साम्राज्यवादी, और इम्पर्सोनिस्ट का मतलब आप कर सकते हैं प्रभावशाली। इम्प्लोरर का मतलब, इम्प्लोर का मतलब होता है गिड़गिड़ाने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, violent storm, weather, rains, breeze और टेम्पेस्ट, तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा? वॉयलेंट स्टॉर्म का मतलब क्या होता है दोस्तों? यानी एकदम भयंकर तो जो तूफान होता है उसको टेम्पेस्ट बोलते हैं। रेन्स का मतलब बारिश, वेदर का मतलब मौसम, ब्रीज का मतलब हल्की हवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, careful and thorough inquiry, investigation, interview, examination, exploration.
Careful and thorough inquiry, तो इसका मतलब आप क्या कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं या जांच कर सकते हैं। इंटरव्यू जानते हैं आप, एग्जामिनेशन मतलब परीक्षा हो जाएगा। एक्सप्लोरेशन का मतलब आप खोज करना। A situation that stop an activity from progressing, bypass, breach, bottleneck और ब्लॉकहेड। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, यानी एक ऐसी सिचुएशन जो किसी एक्टिविटी की प्रोग्रेस को रोकता है। A situation that stops an activity from progressing, तो बोटल नेक। ऐसे दोस्तों आप मान लो कि ये एक बोतल है, ठीक है ना, और इस बोतल में इतनी बड़ी है, इससे कोई अगर पानी वगैरह निकालें तो ये इस बोतल के जो कोने से निकलती है, ये यहाँ से फोड़ते ही तो सारा निकल जाएगा एक साथ, लेकिन इससे थोड़ा टाइम लगेगा धीरे। तो ऐसी जो बाधा होती है उसको बोतल नेक बोलते हैं। नेक मतलब गर्दन, बोतल की गर्दन। बाईपास का मतलब सीधा ही कहीं ट्रांसफर कर देना। ब्रीच का मतलब होता है उल्लंघन करना, उल्लंघन कर दें या आप कर दें भंग करना। ब्लॉक हेड का मतलब जो जिसका दिमाग काम नहीं करता है, रिटार्डेड माइंड वाला हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर, क्लियर है दोस्तों सबको। A disease which is spread by direct contact, contagious, infectious और एपिडेमिक, एंडेमिक। तो इसमें आंसर क्या आएगा? A disease which is spread by direct contact, एक ऐसी जो बीमारी जो डायरेक्ट किसी के कांटेक्ट में आने से फैलती है, इसको बोलते हैं कॉन्टाजियस, ठीक है ना, संक्रामक। और इन्फेक्टियस जो इन्फेक्शन से फैलती है। एपिडेमिक का मतलब क्या कर सकते हैं आप, महामारी। और एंडेमिक का मतलब होता है स्थानीय बीमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the study of ancient civilization, history, anthropology, ethnology और आर्कियोलॉजी।
The study of ancient civilization, history का मतलब इतिहास होता है, एंथ्रोपोलॉजी का मतलब मानव विज्ञान, ठीक है, और इथनोलॉजी का मतलब क्या कर सकते हैं आप, मानव जाति विज्ञान, और आर्कियोलॉजी का मतलब पुराविज्ञान कर सकते हैं आप। पुरानी चीज़ों की स्टडी जिस साइंस में की जाती है उसको आर्कियोलॉजी बोलते हैं। आर्कियो का मतलब चीप भी कर सकते हैं आप, एंशियंट भी कर सकते हैं, लॉजी मतलब स्टडी कर सकते हैं। तो प्राचीन चीज़ों की स्टडी, एंशियंट सिविलाइजेशन की स्टडी आर्कियोलॉजी में की जाती है। An animal story with a moral, fable, tale, anecdote और पेरेबल। जो भी दोस्त लाइव हैं दोस्तों एक बार आप लाइक और शेयर भी कर दें। चार बजे मेरी यूट्यूब पर रेगुलर क्लास रहती है let's crack Rajasthan exam पे, और साढ़े सात बजे unacademy लर्निंग ऐप पर आपको क्लास मिलेगी rpsc कैटेगरी में। An animal story with a moral, तो इसको बोलते हैं फेबल, नीति कथा। टेल का मतलब सिंपल आप स्टोरी करते हैं, और एनेक्डोट का मतलब आप किस्सा कर सकते हैं। पेरेबल का मतलब आप क्या कर सकते हैं, नीति कथा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a thing likely to be easily broken, vulnerable, flexible, brittle और डेलिकेट। तो इसमें आंसर क्या आएगा? A thing likely to be easily broken, यानी ऐसी कोई वस्तु जो इजीली तोड़ी जा सकती है उसको ब्रिटल बोलते हैं, या आप भंगूर बोलते हैं, या फ्रेगाइल बोल देते हैं।
और डेलिकेट का मतलब आप क्या कर सकते हैं, नाजुक कर सकते हैं। फ्लेक्सिबल का मतलब आप लचीला कर सकते हैं। वुलरेबल का मतलब आप कमजोर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, body of singers, choir, quorum, choir और कोयर। तो इसमें आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? बॉडी ऑफ सिंगर्स, जो गायक मंडली होती है उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? तो यहां पर आप बोलेंगे इसको कोयर, ठीक है ना। इसका मतलब यहां सी एच मिस है, तो इसका मतलब होता है जैसे नारियल की जट वगैरह होती है उसको बोलते हैं, और इसको आप गणपूर्ति संख्या बोल देते हैं, गणपूर्ति संख्या। और इसको आप क्या बोल देते हैं, क्वायर का मतलब ये एक कोई मंडली या गायकगणों की मंडली होती है उसको बोल देते हैं, ठीक, या सॉरी एक साधक संख्या बोल देते हैं, क्वायर सॉरी साधक संख्या होती है। क्लियर है दोस्तों? तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। जाते वक्त लाइक शेयर थम्सअप भी करें। और चार बजे मेरी यूट्यूब पर let's crack Rajasthan exam पर क्लास रहती है और साढ़े सात बजे unacademy लर्निंग ऐप पर आपको क्लास मिलेगी, तो वो क्लास भी आप ज़रूर देखें। और जिसने भी unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल नहीं कर रखी है तो प्ले स्टोर पे जाके unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लें और उसके अंदर rpsc कैटेगरी सिलेक्ट कर लें। rpsc में आप मेरा नाम Mahesh Kajla सर्च करके फॉलो कर सकते हैं और दोस्तों रेगुलर क्लास देख सकते हैं। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। और अगर आपने टेलीग्राम चैनल का लिंक ज्वाइन नहीं किया है तो आप मेरा नाम Mahesh Kajla RPSC underscore Unacademy के नाम से, unacademy के नाम से टेलीग्राम चैनल का है लिंक, वो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जितने भी लिंक आपको चाहिए, जो भी स्टडी मटेरियल चाहिए, वहाँ पर आपको सारा मिलेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। Let's crack Rajasthan exams on Unacademy online platform पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और मेरा रेफरल कोड के ए जे एल है दोस्तों। इस रेफरल कोड से अगर आप कोई भी unacademy का सब्सक्रिप्शन खरीदेंगे टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और टेन परसेंट तक आप कोइन रिडीम करा सकते हैं। इसमें आप rpsc का कोई भी स्टेट पीएससी का, SSC, bank, defence, UPSC, CA कोई भी सब्सक्रिप्शन खरीद सकते हैं जिससे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिले और टेन परसेंट तक आप कोइन रिडीम करा सकते हैं।
तो दोस्तों जाते वक्त इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर नहीं किया तो शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और हर दिन चार बजे आपको मेरी क्लास यूट्यूब पर मिलेगी और साढ़े सात बजे आपको unacademy लर्निंग ऐप पर मिलेगी, ठीक है ना। ये ऐप पर क्लास है और चार बजे वाली यूट्यूब पर क्लास है, तो वो क्लास भी आप ज़रूर देखें। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों लगातार बने रहने के लिए। जाते वक्त लाइक शेयर थम्सअप करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।